ये हमारा FZ 250 का हैंडल बार जो कि मैंने यामाहा के शोरूम से लिया है और ये लगेगा आज हमारी n160 में। So hey guys, good afternoon, welcome back to new vlog. स्वागत है एक और नई फ्रेश वीडियो में। तो जैसा कि आप देख सकते हो भाई, अभी मैं हूँ घर पे ही और मतलब अभी तो गुड़गांव पे ही हूँ और तो अभी मेरे को जाना है। टाइटल और थंबनेल को देख के I think समझ गए होंगे ये वीडियो होने वाले बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट। लास्ट काफ़ी टाइम से भाई मैं सोच रहा था handle change कराने की, वीडियोस भी डाली, बहुत कुछ कमेंट्स भी आई, क्वेरीज भी आई। तो फाइनली एक भाई हैं, यूट्यूब पे चैनल है उनका, मैं उनको टैग कर रहा हूँ ये वीडियो। उन्होंने ही मेरे को फाइनली उनकी सजेशन से मैंने handle change कराने के लिए सोच लिया है। तो हैंडल मैंने चेंज कराने के लिए सोचा है भाई, उन्होंने बताया था FZ 250 का हैंडल बार, जो कि काफ़ी दिनों बाद मुझे मिल पाया है यामाहा के शोरूम से। अभी दिखाऊंगा मैं हैंडल बार और बाइक का जो पुराना हैंडल है वो भी दिखाऊंगा। तो अभी जा रहा हूँ भाई मैं मॉडिफाइड कराने अपने बाइक के हैंडल को, n160 के हैंडल को। फाइनली आज मैं 2 साल 2.5 साल बाद चलाने के बाद अब चेंज करवा लूँगा। और फिर देखते हैं, देखो कंफर्टेबल का तो मेरे को भी नहीं पता कि कैसा हैंडल होने वाला है, थोड़ा सा अपराइज तो है तो शायद अच्छा हो। और बाकी तो चलाने के बाद ही करेंगे रिव्यू। रिव्यू भी बाद में डालूंगा जब मैं कुछ राइड्स इस हैंडल के साथ कर लूँगा ट्रैफिक्स में और उसमें। और बाकी अभी देखते हैं कि प्रोसेस क्या होता है handle change करने का, आपको दिखा दूंगा। अगर आपको लगवाना है या आपको भी चेंज कराना है तो आप भी कर सकते हो। बाकी बहुत से लोग यार डोमिनार का हैंडल भी यूज़ करते हैं, MT-15 का भी ट्राई करा हुआ है, बट मैंने जो भाई ने सजेस्ट किया, यात्राम करके भैया हैं, उन्होंने मेरे को सजेस्ट किया। उन्होंने बहुत असम की लॉन्ग राइड्स की हुई हैं और उन्होंने उसी हैंडल बार के साथ करी, उनको बहुत कंफर्ट लगा। और थोड़ा इतना भी नहीं है कि बहुत ज़्यादा कॉस्टली है। अगर हैंडल की कॉस्ट बताऊं तो अराउंड 700 690 रुपीज़ का हैंडल है। और पहले मैं डोमिनार का सोच रहा था, नहीं पहले मैं ड्यूक का सोच रहा था, ड्यूक 200 का, बट उसका हैंडल थोड़ा सा कॉस्टली था, बट मैं उसके ऊपर गया नहीं और इसीलिए मैंने भाई FZ 250 का लिया है। तो अभी चलते हैं, मोटो ब्लॉगिंग सेटअप लेके जाता हूँ और ताकि उस पर भी पता चल जाएगा। अभी जाते हैं भाई बाइक के पास में ये शॉप है एक modification की, वहाँ पे जाते हैं और हैंडल वैंडल चेंज करवाते हैं। देखते हैं भाई क्या प्रोसेस होने वाला है, मुझे खुद नहीं पता, क्योंकि कुछ चीज़ें पता होती हैं तो वो करके दिखा दिया जाता है, लेकिन अभी मेरे को कुछ नहीं पता कैसे चेंज होगा, क्या क्या कुछ अलग होगा। जो भी होगा वीडियो में पूरा मिल जाएगा। बाकी वीडियो को एंड तक देखना, आपको प्रोसेस समझ में आ जाएगा। और अगर कोई भाई अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो पहले से ही, ताकि ऐसी ऐसी वीडियोस मिलती रहें, modification रिव्यूज़ वगैरह की मैं डालता रहता हूँ। तो चलो चलते हैं मोटो व्लॉगिंग सेटअप पे, मिलते हैं आपको।
सो जैसा कि आप देख सकते हो भाई, मोटो व्लॉगिंग सेटअप पर तो मैं आ चुका हूँ। और handle change कराने का रीज़न आपको पता ही है, बहुत बार बताया भी है। इसका हैंडल है भाई देखो, अभी ऐसे है, फिर ऐसे जाके है लास्ट में, देख रहे हो यहाँ पर आके ऐसे हो रहा है। और अभी ये इतना अप इसलिए क्योंकि यहाँ पे राइज़र भी लगे हुए हैं। अगर ये राइज़र ना हो ना तो ये और ज़्यादा डाउन साइड हो जाए, ठीक है। राइज़र लगवाने का कुछ ज़्यादा फ़ायदा तो है नहीं, इसीलिए मैंने राइज़र रिकमेंड भी नहीं किया किसी को। मैंने लगवा लिए हैं बट आज मैं इसको हटवा दूंगा। तो ये डाउन साइड होने की वजह से ना यहाँ पर भाई हाथों में ना पेन होता है, थोड़ा प्रेशराइज रहता है। अब जब FZ का हैंडल में भी मैं जाके दिखाऊंगा कि कौन सा है, और कैसा है। तो वो हो जाएगा बिल्कुल स्ट्रेट, यहाँ पर आएगा I think, वो यहाँ तक आ जाए और स्ट्रेट हो जाएगा ना, तो क्या होगा, बिल्कुल ऐसे तरीके से चलाएंगे हम बाइक यहाँ पे कंफर्टेबल होके। बाकी कंफर्ट तो भाई अब मैं चला के देखूंगा तभी पता चलेगा, बट I hope so कि कंफर्ट हो जाएगा, क्योंकि बहुत सारी मैंने बाइकें चलाई है ना, FZ वगैरह भी चलाई है और क्लिप ऑन हैंडल बार वाली भी चलाई है, स्ट्रेट हैंडल बार की भी चलाई है, तो उनमें कंफर्ट रहता है कहीं ना कहीं। चलो अभी चलते हैं शॉप पे, फिर दिखाता हूँ, और बाकी कुछ शॉर्ट्स वगैरह भी लेंगे इंस्टाग्राम के लिए भी, तो वहाँ पर आप जाके चेकआउट कर लेना इंस्टाग्राम पे।
सो अभी आप चेक कर सकते हो हैंडल भाई, ये कुछ देख रहे हो, अभी देख रहे हो डाउन साइड में है, राइजर लगे हुए हैं इसीलिए, ठीक है। अब मैं दिखाता हूँ आपको एक नया हैंडल, वो है भाई ये हमारा, ये अपराइज हैंडल हो जाएगा, ठीक है। ये हमारा FZ 250 का हैंडल बार जो कि मैंने यामाहा के शोरूम से लिया है, और ये लगेगा आज हमारी n160 में। सो भाई कुछ इस तरीके के शॉप है ये हमारी बाइक modification की, और गुड़गांव में है। किसी को बाकी काम करवा के देखते हैं और जैसा लगता है जैसे भी होता है रिव्यू आपको दे देंगे। और ये खड़ी भाई अपनी bike and ready to go कि आज फाइनली handle change हो जाएगा, FZ 250 का हैंडल लग जाएगा। मैं बार बार इसीलिए बोल रहा हूँ कि ताकि कोई लोगों को कन्फ्यूज़न ना हो, ठीक है। अभी देखते हैं कैसा काम होने वाला है, अंदर चल के पूरा प्रोसेस दिखाते हैं, कैसे कैसे खुलेगा, कहाँ कोई छेद होना है, क्या होगा, सब कुछ दिखाता हूँ पूरी वीडियो में। ये भाई अपना काम हो चुका है स्टार्ट, हैंडल खुलने का। सबसे पहले ये वगैरह खुलेगा, फिर ये खुलेगा और फिर पूरा हैंडल आज अलग हो जाएगा। तो भाई एक साइड का ये खुल चुका है, यहाँ से जो स्विच हमारी ये वाला जो मुट्ठी है ना राइट साइड का, वो खुल गया है, जिसमें हमारा थ्रोटल होता है। अब धीरे धीरे करके सारा कुछ खुल जाएगा इसमें से। तो आप ये चेक कर लो भाई, यहाँ से भी खाली, यहाँ से भी खाली, ऑलमोस्ट सारा खाली खाली हो गया है। और मिरर्स वगैरह हमारे हट गए एंड ये सॉकेट वगैरह सब हट जाएगा। अब हैंडल निकलने की बारी, और आपको दिख रहा होगा राइज़र भी इसमें लगे हुए हैं, तो राइज़र हम हटवा ही देंगे इस बार, बिना राइज़र के लगवाएंगे। मतलब देखते हैं फिर अपना FZ का कैसा लगता है हैंडल।
ये लो भाई, अलग हो गई बिल्कुल, अब नंगी नंगी बाइक हो गई। अब आएगा अपना FZ handle की बारी। ये आप चेक कर लो। हाँ,
बिना handle के देखो भाई कैसी लग रही है बाइक <laughs> बिल्कुल खाली खाली, जैसे इधर से देखो ना handle ही नहीं है, हाथ कट गए हैं दोनों पूरे। सो अब लगने जा रहा है भाई हमारी बाइक में FZ का handle bar. N160 में अब स्पोर्ट handle हट के एक टूरिंग handle होने वाला है, जिसका काफ़ी दिनों से इंतज़ार था। फाइनली वो पल लास्टली आ गया है। क्या लगता है भाई कंफर्ट कितना होगा कितना नहीं <laughs> मेरे को खुद को नहीं मालूम, क्योंकि मैं भी सिर्फ किसी के कहने पे करवाया, मतलब सजेशन पे ही करवाया। बाकी तो देखते हैं। पहले से अप हो गया है लगता है आपको? पहले डाउन था ना, मतलब वो handle का जो पोस्चर है वो है ही डाउन। सो जैसा कि पता ही था मुझे, इसमें यहाँ पर ना एग्जैक्ट होल नहीं मिलेंगे आपको, तो यहाँ पर ड्रिल कराना पड़ेगा। अगर कोई लगवा रहा है FZ 250 का handle तो आपको थोड़ा सा एडजस्ट करना पड़ेगा। जैसे ये फिट होता है ना यहाँ पे, ये जो पिन देख रहे हो आप ये वाली, ये इस handle के अंदर घुसेगी ऐसे, और यहाँ पर छेद है नहीं, ये FZ के हिसाब से ये छेद ऊपर है, तो आपको ये नीचे छेद अलग से करवाने पड़ेंगे। तो इसीलिए अब दोनों साइड ना छेद होंगे। ये भैया हमारे छेद करके लेके आएंगे इसमें, इसलिए दोबारा से handle खोला जा रहा है। और यहाँ पे जब छेद हो जाएगा ना, फिर उसके बाद फिटिंग होगी दोबारा। फाइनली भाई ड्रिल होके आ चुका है handle दोबारा से। यहाँ पे ड्रिल हुआ है, देखो ये छेद ये दिख रहा हो कहाँ है, यहाँ पे हुआ है। अब ये लगा के देखते हैं जाता है इसमें या नहीं। तो भाई ज़्यादा मेहनत मशक्क़त नहीं करनी पड़ी, बस यहाँ पर आपको एक छेद इसमें और एक छेद इसके नीचे, ये दो छेद हो जाएंगे ना तो फिर सारा काम फिट हो जाएगा एकदम। और अब देखो यहाँ पे ये वाला तो सॉकेट लग गया अपना लेफ़्ट साइड वाला, राइट साइड वाला पेंडिंग है अभी, तो राइज़र हमने हटवा दिए हैं। तो मतलब और अभी ना टेस्ट वेस्ट करेंगे ना तो इसको हम अपने हिसाब से एडजस्ट भी कर सकते हैं। लाइक ये चार स्क्रू ढीले करके थोड़ा सा अगर बैकवर्ड करना है फ्रंट करना है तो अपने हिसाब से हम एडजस्ट भी कर सकते हैं। अभी भाई यहाँ पे स्क्रू लगा रहे हैं, ये वाला तो मुट्ठी सेट हो जाएगी, फिर इधर की सेट होगी, और एट the end हम देखेंगे कि क्या रिज़ल्ट आता है। वैसे तो मेरे को लग रहा है काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट आने वाला है, क्योंकि handle की जो पोजीशन है ना वो अलग ही है इसमें, बिल्कुल बाहर बाहर टाइप की है। तो धीरे धीरे सारी चीज़ें पता चलती जा रही हैं। जैसे एंड में है ना ये वाला चीज़, ये सिस्टम, तो यहाँ से इसको कट करवाना पड़ेगा अगर आपकी इच्छा है। अगर नहीं करवाओगे तो क्या होगा ना, तब उसमें ये हो सकता है कि थोड़ा सा बाहर रहे, बट मैं कटवा रहा हूँ, मेरे को ज़्यादा बाहर नहीं रखना। अब चलेगा इसमें ग्राइंडर।
फाइनली भैया ऑलमोस्ट हैंडल का जो काम है ना कंप्लीट हो चुका है और हमारा हैंडल दिख रहा है भाई कुछ ऐसा। अगर इस साइड से देखा जाए पीछे से तो यस, ये लुक चाहिए था अपने को, वो लुक आ गया है। ये आप चेक कर लो। पहले देखते थे कैसा था, ऐसे रहता था पहले नीचे की साइड में ऐसे झुका हुआ, अब देखो अब बिल्कुल उप साइड हो गया है। बाकी तो चलाने के बाद पता चलेगा कैसा है कैसा नहीं।
सो भाई फाइनली हम आ चुके हैं अपने हैंडल की टेस्ट ड्राइव लेने के लिए। टेस्ट ड्राइव क्या, मैं तो टेस्ट ड्राइव ले ही ली है, बट हैंडल अभी भाई मेरे को कंफर्ट तो लग रहा है काफ़ी ठीक ठाक, मतलब उतना झुकना नहीं पड़ रहा जितना पहले झुकना पड़ रहा था। और ये एक चीज़ और है कि राइज़र हटवाए थे तो मेरे को ऐसा लग रहा है कहीं गलती तो नहीं कर दी, राइज़र हटवा के थोड़ा सा ऊपर ही रहता। बट अभी के लिए मैं बताऊं तो मेरे को थोड़ा सा उतना आइडिया भी नहीं हो रहा कि भाई कितना ज़्यादा कंफर्ट होना चाहिए। वैसे तो ठीक है, पहले से बेटर है, बट अभी जैसे जैसे चलाएंगे ना वैसे वैसे पता चलेगा। जैसे अभी ट्रैफिक में चलाएंगे या पहले जो पेन होता था वो होगा या नहीं होगा, या कुछ और समस्या आएगी सामने, वो हमारे भाई राइडिंग के ऊपर डिपेंड करता है कि हम किस तरीके से राइड कर रहे हैं, किस तरीके से नहीं कर रहे। ठीक है, वैसे भाई कंफर्टेबल एकदम बढ़िया हैंडल हो रखा है, देखो ये देख रहे हो आप, तो हैंडल तो सही हो गया है और लुक भी बढ़िया आएगा सामने से। अब उठा उठा सा आएगा, एक पूरा नेकेड वाला जो लुक होता है ना NS वाला, वो लुक भी हो सकता है और थोड़ा सा डिफरेंट भी हो सकता है। बाकी कंफर्ट तो ठीक ठाक है ही, मतलब ऊपर हो गया है। बट मेरे को ऐसा लग रहा है क्योंकि अभी शायद नया हैंडल है तो मेरे को चलाने की इसकी आदत ना हो। और बाकी देखते हैं भाई जैसे जैसे चलाएंगे, जैसे जैसे यूज टू होते जाएंगे इसका, तब पता चलेगा भाई असली कि हाँ क्या है। बाकी तो ये modification मैंने बहुत दिनों बाद करवा दी है और अभी देखता हूँ मैं आपको कहीं खाली सी जगह में इसका सामने का लुक दिखाऊंगा कि कैसा होने वाला है कैसा नहीं। और रही बात भाई टोटल प्राइसिंग की, तो भाई 690 यानी कि 700 रुपये का ऑलमोस्ट मेरे को हैंडल पड़ा है और 200 रुपये मुझे लेबर कॉस्ट लगी है। और जो modification की दुकान थी वो सही ही एकदम रीजनेबल रेट में modification करते हैं भाई। मैं पहली बार आया था लेकिन अच्छा काम किया है और उनके पास बहुत सारे काम होते हैं modification से रिलेटेड, ग्राफिक्स वगैरह सब काम है उनके पास। अभी मेरे को जो लग रहा है ना, मेरे को ऐसा लग रहा है थोड़ा सा और इसको आगे की साइड पुश करना चाहिए हैंडल को, यहाँ से मतलब और उधर को थोड़ा सा पुश करने की ज़रूरत लग रही है क्योंकि हॉर्न जो है थोड़ा सा नीचे आ रहा है। अब ट्रैफिक आ गया, अब पता चलेगा थोड़ा बहुत कि कितना कुछ कंफर्ट है नहीं है। मुझे तो बढ़िया लग रहा है भाई अभी तक चलाने में जितना भी है। बाकी देखते हैं भाई पैसे वसूल होते हैं नहीं होते, क्योंकि हिट एंड ट्रायल वाला सिस्टम रहता है तो चलेगा तो ठीक है, नहीं तो फिर से तुम उसको दोबारा से मॉडिफाइड करा लो अपने वाले हैंडल को।
बट वही है, उसमें थोड़ा सा वेस्ट ऑफ मनी भी है। बट अभी तो मेरे को ठीक लग रहा है, मतलब पहले से बेटर लग रहा है थोड़ा सा। मतलब कह सकते हैं कि जो जैसे आदत नहीं होती ना इस तरीके के handle चलाने की या इस तरीके के राइडिंग पोस्चर की, तो उसमें थोड़ा बहुत अभी अनकंफर्टेबल लग सकता है। बट जो पेन वाला सिस्टम था ना कि प्रेशराइज होके चलाना पड़ रहा था और झुका हुआ हाथ नीचे रहता था हमेशा, अब वो नहीं लग रहा है कि हाथ नीचे है, अब हाथ हमेशा ऐसा लग रहा है स्ट्रेट है ऊपर एकदम।
तो भाई फाइनली I hope आपको आवाज़ आ रही हो। मैं माइक को ना हेलमेट के अंदर ही डाल लेता हूँ।
हाँ अब ठीक है, अब आ रही होगी। तो फाइनली handle हो चुका है modified और मैं आ चुका हूँ एक खाली सी जगह पे, ताकि भाई हेलमेट इसलिए नहीं उतार रहा हूँ, बार बार पहनना पड़ता है, थोड़ा सा आलस भी है ना। तो अब मैं दिखाता हूँ भाई आप बाइक का handle किस तरीके से हो गया आपके। ये देखो, पहले देख रहे थे आप कैसा था, अब देखो अब अलग हो गया है ना बिल्कुल। लुक भाई स्पोर्टी वाला बन गया है फाइनली। आप ये चेक कर लो, ये देखो। तो मतलब अगर कंफर्ट तो भाई यार अभी थोड़े दिन चलाऊंगा ना और इसके साथ यूज टू हो जाऊंगा, तब मेरे को समझ में आएगा कि हाँ कितना कंफर्ट है कितना नहीं है। बाकी जब जैसे जैसे चलाते जाएंगे वैसे वैसे समझ में आता जाएगा। लेकिन लुक एक नंबर हो गया, ऐसा लुक मेरे को चाहिए था एग्जैक्टली अपनी n160 में। और आफ्टर अ लॉन्ग वाइल ये मैंने modification करा ही ली फाइनली। और 700 और 200 900 रुपये का खर्चा आया इसमें। ड्यूक 200 का लगवाता तो 1200 का तो उसका handle ही आता और उसका सॉकेट भी आता और लगवाने का अलग लगता। तो मतलब उसका नहीं गया, उसका handle मिल भी नहीं रहा था मुझे। ये मेरे को मिल भी गया इजीली यामा के सर्विस सेंटर पे, FZ 250 का handle bar. अगर आपको लगवाना है ना n160 या N250 use कर रहे हो तो दोनों के लिए सेम handle आता है और स्टॉक में जो आता है डाउन साइड वाला। अगर आपको भी थोड़ा अनकंफर्टेबल फील होता है तो आप चेंज कराने के लिए जा सकते हो। बाकी एक राइड रिव्यू ना स्पेशली अलग से डालूंगा कुछ दिन चलाने के बाद कि हाँ भाई कैसा मेरे साथ इसका handle का कंफर्टनेस है। बाकी अभी मेरे को जो क्या सीन लग रहा है ना वो दिखा देता हूँ। वो ये है कि थोड़ा सा ना ये नीचा लग रहा है मुझे, ये जो हॉर्न वाला सेक्शन है ना थोड़ा सा नीचे लग रहा है, उससे कोई ज़्यादा इशू नहीं आएगा। ये 4 स्क्रू खोलने हैं, हल्का सा लूज़ करना है, उसको हल्का सा आगे की साइड पुश कर दूंगा तो शायद वो प्रॉब्लम भी थोड़ी सी सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अभी के लिए तो ये लुक है, आप चेक बताओ कैसा लग रहा है कैसा नहीं। कंफर्ट तो मैं बाद में बता दूंगा, लेकिन अभी तक का जो कंफर्ट बताऊं, अगर रेटिंग के हिसाब से परसेंटेज वाइज बताऊं तो पहले से कहीं ज़्यादा कंफर्ट है, बट अभी 100% नहीं कह सकता क्योंकि मैं अभी यूज़ टू नहीं हुआ हूँ। लिटरली जो भी सीन है वो मैं क्लियर क्लियर बता रहा हूँ, ऐसा नहीं कि मैं लगवाया है पैसे खर्च करे हैं तो मैं अपनी बड़ाई करूँगा, एग्जैक्टली वो नहीं है। ठीक है, तो बाकी कैसा लगा आपको handle, कैसी लगी ये modification, आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना, और क्या कुछ और बेहतर हो सकता है इसके साथ वो भी आप कमेंट करके बता सकते हो। बाकी फाइनली वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, ये तो आपको पता ही है। मिलते किसी अच्छी वीडियो में, रिव्यू वीडियो में या किसी बाइक की वीडियो में। तब तक के लिए स्टे ट्यून, बाय।